Welcome to Study Channel. मेरा नाम है मोहम्मद कैसर। KVS संगठन dot N I C dot in जो KVS की ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर KVS की नई भर्ती के बारे में सूचना निकल कर आ गई है। KVS की पिछली भर्ती 2022 में आई थी, TGT, PGT, PRT और कुछ नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए भी। छात्रों को इंतज़ार था एक नई भर्ती का, तो आप देख सकते हैं इनके अपडेट्स वाले सेक्शन में टेंटेटिव वैकेंसीज़ के बारे में यहाँ पर इंफॉर्मेशन दी गई है। 10 जून को ये पीडीएफ डाला गया था वेबसाइट पर, जो लगभग साढ़े पाँच सौ पेज का है, काफ़ी बड़ा ये पीडीएफ है। इसमें दोस्तों रीजन वाइज जो अलग-अलग पोस्ट हैं उनके वैकेंसी के बारे में बताया गया है। जैसे आप यहाँ पर देखेंगे आगरा में असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, ठीक है, जीरो वैकेंसी है। वहीं पर आगरा में हेड मास्टर का एक सीट है। ऐसे आप देखेंगे पीजीटी में कहीं पर जीरो है, कहीं पर एक है, कहीं पर दो है। अलग-अलग यहाँ पर टीजीटी, पीजीटी, पीआरटी, लाइब्रेरियन तमाम पदों के बारे में बताया गया है और कहीं पर जीरो है, कहीं पर एक है, कहीं पर दो है, कहीं पर पाँच भी है। आप देखिए यहाँ पर बागपत प्राइमरी में पाँच सीटें रिक्त बताई गई हैं। तो केंद्र सरकार ने निर्देश दिया है सभी विभागों को कि जहां पर जो भी रिक्तियां हैं उसको जल्द से जल्द भरा जाए और इसको लेकर कार्रवाई भी शुरू हो गई है। देख सकते हैं ये जो पीडीएफ है ये 540 पेज का है, ठीक है, बहुत बड़ा ये फाइल है। कहने का मतलब ये है कि आने वाले समय में एक वैकेंसी, एक विज्ञापन KVS की तरफ से देखने को मिलेगा, जहां पर रिक्तियां आपको अच्छी खासी देखने को मिलेंगी। फिर से TGT, PGT, PRT और नॉन टीचिंग पोस्ट के पद होने वाले हैं। तो आप लोग अपनी तैयारी में लग जाइए। जब फाइनल रिक्तियां आएंगी सब कुछ जोड़कर कि पीआरटी में कितनी सीटें हैं, टीजीटी में, पीजीटी में, अन्य पदों के लिए कितनी सीटें हैं, तो आपको जानकारी दे दी जाएगी। इसी साल एक वैकेंसी आनी है KVS की, तो अभी से आपको तैयारी शुरू कर देना है, क्योंकि विज्ञापन आने के बाद यदि आप तैयारी करेंगे तो आप कंपटीशन में पीछे रह जाएंगे। बहुत ज़्यादा सीटें नहीं आती हैं, आपको पता ही होगा। तो जो भी सीटें रहती हैं उसमें कंपटीशन अच्छा रहता है। पिछली बार भर्ती 2022 में आई थी, बहुत ही जल्द भर्ती को पूरा कर लिया गया था। हालांकि पीआरटी में थोड़ा सा समय लगा क्योंकि बहुत सारे मामले कोर्ट में चले गए थे। बीएड वाला मामला था, फिर लास्ट में एनआईओएस डीएलएड वाला मामला आ गया, ठीक है। लेकिन अब कोई दिक्कत नहीं है, सारी चीज़ें कोर्ट से डिसाइड हो चुकी हैं। पीआरटी में अब सिर्फ डीएलएड वाले अभ्यर्थी आवेदन करेंगे, जो दो साल के रेगुलर डीएलएड वाले छात्र हैं। बाकी बीएड को टीजीटी पीजीटी में मौका मिलेगा। योग्यता की बात करें तो प्राइमरी के लिए आपका two year diploma in elementary education और सी टेट का पेपर वन आप पास होने चाहिए। टीजीटी में आपका ग्रेजुएशन संबंधित फील्ड में होना चाहिए, जिस विषय की भर्ती है आपका ग्रेजुएशन यानी यूजी उसी फील्ड में होना चाहिए। बीएड कंपलसरी है और सी टेट का पेपर टू, टीजीटी में सी टेट का पेपर टू पास मांगा जाता है KVS में, ठीक है। बाकी सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन वगैरह पर आप कहेंगे तो मैं अलग से एक डिटेल वीडियो बना दूंगा।
और पीजीटी के लिए आपका पीजी चाहिए और यहाँ पर भी बीएड चाहिए। हालांकि पीजीटी में सीटेट की आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है। बाकी आपके कोई डाउट हो, सवाल हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। वैकेंसी आने जा रही है, तैयारियां शुरू हो गई है। केंद्र सरकार काफ़ी इस समय एक्शन मोड में है। जिस प्रकार से चुनाव के नतीजे आए हैं, सरकार रोज़गार को लेकर काफ़ी अब सीरियस होते हुए दिख रही है। तो KVS की वैकेंसी इस साल आपको देखने को मिलेगा। साल के अंत तक ही वैकेंसी आएगी, लेकिन अच्छे खासे उम्मीद तो है कि सीटें इस बार भी होने वाली हैं। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.